रांची के मुराबादी मैदान में 8 नवेंबर को आदिवासी सेंगल अभ्यान के द्वारा सरनाधरम कोड जनसभा का आयोजन हुआ है भारत के साथ राज और विदे से भी कुछ प्रतिनिदी इसमें सामिल हुए हमारी मांग है भारत सरकार अविलम सरनाधरम कोड को मानता घोसित करे आने था हम लोग 30 दिसम्बर को भारत बंद करेंगे रेल रोड चक्का जाम करेंगे इसके पहले 10 दिसम्बर को हम लोग मारंग बुरु को बचाने के लिए मारंग बुरू बचाओ सेंगल यात्रा बारहसनात पहड गिरीडी में करेंगे उसके बाद 22 दिसम्बर को दुमका में हासा भासा विजय दियोसका आयोजन भी होगा और प्रधान मंतरी जी जो 15 नवेंबर को उली हतु आ रहे हैं बिर्चा मुंडा के जनम स्थली पर उसे हमने पत्र लिखकर 28 अक्टवर 2023 को आउगत किया है कि आपने महामहिम रास्पति के पत पर एक अदिवासी को बैठाया एक महान काम है अदिवासीों के लिए समान का बात है उसी प्रकार आपने बिर्चा मुंडा के जनम दिन को जन जाति एक घौरव दिवस घोशित किया ये भी हमको समानित करता है हमारे सभी बीर सहीदों को और अभी जब अब उली हतु में आयते हासी ग्यातरा 15 नवेंबर को कर रहे हैं सारना धरम कोट का घोशना कीजिए आ हम हिंदू मुसल्मान इसाई नहीं हैं तो हमको धार्मिक अजादी मिलनी चाहिए इसी के लिए आज सभा हुआ बहुत सफल सभा था और हम लोग उम्मीद करेंगे 2023 में सरना धरम कोड चुनावी मुद्दा बनेगा हम इसको बनाएंगे चुकि हमारा लक्ष है 2023 में ही सरना हस्तर पर और हम लोग पूरा आसा रखते हैं ये मामला फरिया जाएगा 2024 में चुकि चुनाव है इस मामले पर हम केवल बीजेपी पर नहीं कॉंग्रेस के उपर भी दबाव डाल रहे हैं कि राहूल गांदी जी और सोनिया गांदी उन लोगों ने भी 1951 में अतिबासियों क जो दार्मी कोलम कोड था उसको हटा दिया सरकार कॉंग्रेस की दनने के बाद और अभी बीजेपी ओले जबर जिस्ति हमको हिंदू का ठपा लगाना चाहते हैं तो दोनों ही पार्टी कॉंग्रेस और बीजेपी दोसी हैं तो इस समय एक मौका दोनों के पास है कि आदिवा पासियों का भोट वो लेना चाहेंगे हम भी देना चाहेंगे यदि सरनाधरम कोड की बात वो घोशना करते हैं